हमारे English speaking course में आपका स्वागत है। जैसे कि आप सबको पता ही है कि इस कोर्स में हम english को बेसिक लेवल से सीख रहे हैं और धीरे धीरे हम एडवांस्ड लेवल की तरफ जा रहे हैं। आज हमारा दिन है, हम कुछ दिनों से, लास्ट कुछ दिनों से हम tenses सीख रहे हैं और आज हमारा जो दिन है वो है हमारा present continuous, present perfect continuous tense का। अगर आपने पिछली वीडियोस चेकआउट नहीं की है, अगर आप english को बेसिक लेवल से सीखना चाहते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप पहली वीडियो पे जाइए और वहां से बेसिक लेवल से आप शुरू करना english को, english को सीखना शुरू कर सकते हैं। आज हमारा दिन है present perfect continuous का। तो present perfect continuous क्या है? ये एक tense है। Present perfect continuous क्या है? एक tense है। इस tense का मीनिंग है कि कोई काम आप कुछ देर से, कुछ महीनों से, कुछ सालों से या किसी खास पॉइंट से कर रहे हैं। इसमें आता क्या है कि कोई काम से हो रहा है, जैसे कि से रहा है, वो सुबह से खाना खा रहा है, वो कल से पढ़ रहा है, वो तीन महीनों से बाहर रह, रह रहा है। तो इन सब में कॉमन फैक्टर क्या है कि कोई काम हो रहा है past से, भूतकाल से होता चला आ रहा है और अभी तक हो रहा है, उसको हम क्या कहते हैं? Present perfect continuous tense. तो इसमें रूल्स क्या है? सबसे पहले रूल्स है हमारे पास, सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट यानी कि जिसके बारे में बात हो रही है। जैसे कि अगर मैं एक एग्जांपल लूँ कि मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, तो सबसे पहले सब्जेक्ट क्या है? मैं। तो सब्जेक्ट क्या है? मैं। सब्जेक्ट, उसके बाद हैज़ या हैव लगाया जाता है। हैज़ किसके साथ लगाते हैं? अगर सब्जेक्ट हमारा ही she it है, अगर हमारा सब्जेक्ट है ही she it तो हमने उसके साथ हैज़ लगाना है। अगर हमारे पास, हम बात किसकी कर रहे हैं, आई वी यू दे की कर रहे हैं, तो हमने वहाँ हैव लगाना होता है। जैसे कि अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, तो आई सब्जेक्ट हमारा आई है, इसलिए हम यहाँ हैव को यूज करेंगे। उसके बाद हमने बीन, I have been बन गया हमारे यहाँ तक। उसके बाद जो काम हो रहा है यानी कि जो वर्ब है, वर्ब क्या है? स्टडी करना। तो I have been study plus I N G, उसके बाद हमने I N G लगाना होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ। तो I have been studying, I have been studying. अब कब से पढ़ रहा हूँ? मॉर्निंग से पढ़ रहा हूँ। तो उसके बाद हम फॉर या सिंस में से एक चीज़ लगाएंगे। अब फॉर कहाँ लगना है, सिंस कहाँ लगना है, ये हम आगे चल के यहाँ देखेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ तक सीख लिया कि हमने यहाँ ये बनाना कैसे है। I have been studying, I have been studying. अब यहाँ फॉर लगेगा या सिंस लगेगा। सबसे पहले हम इसे ही देख लेते हैं कि हम फॉर कहाँ लगाएंगे कि how long, कोई चीज़ कितनी देर से हो रही है, उसका पीरियड क्या है। जैसे कि कोई काम दो सालों से हो रहा है, कुछ सालों से, कुछ मंथ से, कुछ डेज से, कुछ घंटों से। तो how long something has been going on, कितनी देर से कोई चीज़ हो रही है, उसके साथ हम फॉर लगाएंगे। जैसे कि पीरियड ऑफ टाइम हो, हमारे पास कोई टाइम का पीरियड हो जिसे हम गिन सकते हैं, जैसे कि दो दिनों से, पाँच घंटों से, तीन सालों से, फॉर थ्री इयर्स, For a long time, for four months, चार महीनों से, तो उनके साथ हम फॉर लगाएंगे। सिंस कहाँ यूज़ होगा? जहाँ हमारे पास एक पॉइंट ऑफ टाइम हो। जैसे ही मैंने ये कहना है कि मैं चार बजे से पढ़ रहा हूँ, तो चार बजे क्या है, एक पॉइंट है, एक टाइम का पॉइंट है, तो उधर मैं सिंस लगाऊंगा। अगर मैंने ये कहना है कि मैं वहाँ दो हज़ार दस से रह रहा हूँ, तो वहाँ भी मैं सिंस लगाऊंगा, क्योंकि दो हज़ार दस क्या है, एक पॉइंट ऑफ टाइम है, एक रुका हुआ पॉइंट है। बट फॉर कहाँ लगाऊंगा? जैसे कि अगर मैंने ये कहना है कि मैं दस सालों से कोई काम कर रहा हूँ, तो वहाँ मैं फॉर का यूज़ करूँगा। तो इस एग्जाम्पल में मैं कह रहा हूँ कि मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, तो सुबह क्या है, मॉर्निंग क्या है, एक खास पॉइंट है, तो मैं उसके साथ सिंस लगाऊंगा, सिंस मॉर्निंग, सिंस मॉर्निंग। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल भी दे रखी है। तो हम वन बाय वन एक एक सेंटेंस लेते चले जाएंगे और हम धीरे धीरे ये देखेंगे कि हम present perfect continuous में हम tenses को कैसे बना सकते हैं, हम वाक्यों को, सेंटेंसेस को हम कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, ये मैंने देख लिया कि I have been studying since morning. अब इसे नेगेटिव में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे? नेगेटिव यानी कि नावाचक। अगर मैंने ये कहना कि मैं सुबह से नहीं पढ़ रहा हूँ, तो मैं क्या कहूँगा, हैव, हम हमारे पास जो भी है, हैव यूज़ हुआ या हैज़ यूज़ हुआ, उसके साथ उसके साथ जस्ट हमने नॉट लगाना है। तो I have not been studying since morning, मैं सुबह से नहीं पढ़ रहा हूँ। अगर इसका इंट्रोगेटिव बनाना है, इंट्रोगेटिव का मीनिंग क्या है, हम प्रश्न पूछ रहे हैं। इसके लिए हमने क्या करना है, हैज़ या हैव जो भी यूज़ किया हमने उसको जस्ट हमने सेंटेंस के आगे लगा देना है। जैसे कि इसको, इसकी हमने इंट्रोगेटिव बनाने के लिए हमने हैव को आगे लाना है। Have I been studying since morning, क्या मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ। तो बिल्कुल आसान है ये। अगर नेगेटिव बनाना है तो हम हैव के साथ या हैज़ के साथ जो भी यूज़ हुआ उसके साथ नॉट लगाएंगे। अगर हमने इंट्रोगेटिव बनाना है तो हैज़ या हैव को हमने सेंटेंस के आगे ले आना होता है। Have I been studying since morning, क्या मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास I have been playing for two hours. तो सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लगाना है। सब्जेक्ट क्या है, हम। तो हमको हम क्या कहेंगे, हमको हम कहेंगे वी। तो वी, उसके बाद हमने ये डिसाइड करना है कि हम हैज़ लगाएंगे या हैव लगाएंगे, क्योंकि हमने ये पढ़ा है कि आई वी यू दे के साथ क्या लगेगा, हैव, तो हम वी के साथ हैव लगाएंगे। वी हैव, उसके साथ बीन तो पक्का है, वी हैव बीन। खेलने को क्या कहेंगे, play. We have been playing, we have been playing कितने घंटों से, दो घंटों से। तो घंटों के साथ हम फोर लगाएंगे क्योंकि घंटों को हम गिन, गिन सकते हैं। घंटे क्या है, this is a period of time. How long have I been playing, I have been playing for two hours. तो मैं टू फोर लगा दूंगा, उसके बाद टू आवर्स। मैं दो घंटों से खेल रहा हूँ, I have been playing for two hours. Negative बनाना है, सिंपल। क्या करना है, हमने नॉट लगा देना साथ में। We have not been playing for two hours, we have not been playing for two hours. Interrogative बनाना है। इंट्रोगे-, इंट्रोगेटिव बता-, बनाने के लिए हमने जैसे पहले सीखा है, हैज या हैव को हमने सामने लगा देना है।
तो have we been playing for two hours, क्या हम दो घंटों से खेल रहे हैं? अब अगर हमने इंट्रोगेटिव का भी नेगेटिव बनाना है, अगर मैंने बनाना है कि क्या मैं सुबह से नहीं पढ़ रहा हूँ, इंट्रोगेटिव का भी नेगेटिव है, तो मैं have I not, have I not been studying since morning, तो सब्जेक्ट के साथ हमने नॉट लगाना है, तो ये बन गया हमारा इंट्रोगेटिव का भी negative. Have I not been playing, have I not been studying since morning, have we not been playing for two hours, क्या हम दो घंटों से नहीं खेल रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास है, तुम बहुत टाइम से इंतज़ार कर रहे हो, तुम बहुत टाइम से इंतज़ार कर रहे हो, तो तुमको क्या कहेंगे हम? You, you have been waiting, you have been waiting, बहुत टाइम से, फॉर सो लॉन्ग, बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं, यानी कि for so long, so long एक पीरियड है, लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम है, इसीलिए हम यहाँ फॉर लगाएँगे। We have been waiting for so long, you have been waiting for so long, तुम बहुत टाइम से वेट कर रहे हो। You have not been waiting for so long, तुम इतने टाइम से वेट नहीं कर रहे हो, तुम्हें वेट करते हुए बहुत टाइम नहीं हुआ है, तो you have not been waiting for so long. Have you been waiting for so long, क्या तुम्हें वेट करते हुए ज़्यादा टाइम हो गया है क्या? Have you been waiting for so long, have you not been waiting for so long, क्या तुम्हें वेट करते हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है क्या? तो ये हमने तीन सेंटेंसेस अभी कंस्ट्रक्ट कर लिए हैं। नेक्स्ट है कि वो 2010 से यहाँ रह रहा है, वो 2010 से यहाँ रह रहा है, तो वो कौन है? वो हमारे लिए अभी है वो ही, तो ही के साथ हमने हैज लगाना है, तो ही हैज, ही हैज बीन, रहने को live, I N G, living, he has been living there. या हमने एक, अगर हमने ये कहना है कि यहाँ रह रहा है तो हम कहेंगे he has been living here 2010 से, तो 2010 से खास पॉइंट ऑफ टाइम है, 2010 से खास पॉइंट ऑफ टाइम है, तो हम वहाँ क्या लगाएँगे, सिंस का यूज कर लेंगे। He has been living here since 2010। Negative बनाने के लिए हम यूज करेंगे she has not been, he has not been living here since 2010, he has not been living here since 2010। Has he been living here since 2010, कि क्या वो यहाँ 2010 से रह रहा है। Has he not been living here since 2010, क्या वो 2010 से यहाँ नहीं रह रहा है। नेक्स्ट हमारे पास है she has been digging the well for one month, वो एक मंथ से, एक महीने से कुआँ खोद रही है। तो शी She has been dig dig का मीनिंग क्या है? खोदना। तो आईएनजी लगेगा साथ में she has been digging किसको खोद रही है? वेल को। वेल यानी कि कुआ। She has been digging the well for one month वो एक महीने से कुआ खोद रही है। नेगेटिव है she has not been digging the well for one month has she been digging the well for one month क्या वो एक मंथ से कुआ खोद रही है? नेक्स्ट है हमारे पास it has been raining since ten A M दस बजे से, दस बजे से, दस बजे से बारिश हो रही है। It has been raining अब ये देखिए हमने यहाँ इट का यूज़ किया है तो इट का यूज़ हमने एक it and there का यूज़ कब होता है, कहाँ होता है, कैसे यूज़ होता है इनका, इसके लिए हमने अलग से वीडियो बना रखी है, वो आप जाकर देख सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा। तो it has been raining since ten A M, दस बजे से बारिश हो रही है। It has not been, it has not been raining since ten A M, दस बजे से बारिश नहीं हो रही है। Has it been raining since ten A M, has it been raining since ten A M, क्या दस बजे से बारिश बारिश हो रही है, क्या दस बजे से बारिश हो रही है। अब अगर हमने ये कहना है कि क्या दस बजे से बारिश नहीं हो रही है, तो has it not been raining since ten A M, has it not been raining since ten A M. तो हमने आज ये सीखा कि हम उन सेंटेंसेस को कैसे बना सकते हैं जिनके लास्ट में से रहा है, से रही है या से रहे हैं लगा होता है। इस tense को हमने सीखा कि हम present perfect continuous tense कहते हैं। हमने इसका रूल सीख लिया कि सब्जेक्ट प्लस हैज या हैव, उसके साथ बीन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट प्लस सिंस लगेगा या फॉर लगेगा। इस सेंटेंस के रिलेटेड कोई भी आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बेझिझक पूछ सकते हैं। जुड़े रहिए हमसे, क्योंकि हम चालीस दिन का ये हमारा कोर्स है, इसमें हम english को एडवांस लेवल की तरफ अभी हम जा रहे हैं और बहुत सारे english grammar, बहुत सारे english के रूल्स हम ग्रास्प करने वाले हैं। Thanks for watching the video. इस सीरीज़ को, इस कोर्स को आप अपने भाई बहन या दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching the video. Subscribe to the channel if you have not done yet.